नमस्कार, garnish with Renu easy cooking में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी नवरात्रि स्पेशल डिश जो है काले सूखे चने। यह अष्टमी और नवमी के प्रसाद में बनाए जाते हैं। हलवा, पूरी और काले चनों का भोग देवी माँ को लगाया जाता है। ये बनाने में बहुत ही आसान होते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। काले सूखे चने बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक कटोरी काले चने, जिन्हें हम दो से तीन बार साफ पानी से धो लेंगे। तीन से चार बार पानी बदलकर हम इन्हें धो लेंगे और लगभग दो से तीन कटोरी पानी डालकर हम इन्हें चार से पाँच घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे, या आप इन्हें रात भर के लिए भी भिगो कर रख सकते हैं। ये देखिए, चार पाँच घंटे के बाद ये चने इस तरह से पूरे फूल जाते हैं। अब हम इन्हें पकाएंगे। चनों को पकाने के लिए इन्हें हमें प्रेशर कुकर में डालना है। स्वादानुसार हम इन्हें नमक में डालेंगे। नमक डालने से ये जल्दी पक जाते हैं। आप चाहें तो सादा नमक या सेंधा नमक भी इस्तेमाल कर सकते हैं। भोग के लिए सेंधा नमक यूज़ किया जाता है। कुकर का ढक्कन हम लगा देंगे और इसे चार से पाँच सीटी देकर हमें चने पकाने हैं। चार से पाँच सीटी में चने अच्छी तरह से पककर नरम हो जाते हैं। तब तक हम मसाले देख लेते हैं। मसालों में हमें लंबा पतला कटा हुआ अदरक लेना है एक चम्मच, एक से दो हरी मिर्चें, जीरा पाउडर, अमचूर पाउडर और एक चम्मच जीरा लेना है। कुछ लोग अमचूर पाउडर या इमली का पल्प भी इस्तेमाल करते हैं और कुछ लोग नहीं भी इस्तेमाल करते हैं। आप चाहें तो यूज़ भी कर सकते हैं खट्टाई, या ना भी यूज़ करें। जीरा पाउडर लिया है हमने और अमचूर पाउडर। कुकर अब ठंडा हो गया है, हम इन्हें खोलकर देख लेते हैं। ये देखिए, चने हमारे फूल कर पककर अच्छी तरह से तैयार हैं। हम इन्हें दबाकर देख लेते हैं, नहीं तो हम एक दो सीटी और दे सकते हैं। ये देखिए, ये पूरी तरह से पक गए हैं, अच्छे से नरम हो गए हैं। अभी ये बहुत गर्म है, आप चाहें तो इस तरह से कुकर की वॉल पर भी इन्हें चम्मच की सहायता से दबाकर देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसका तड़का बनाते हैं। तड़का बनाने के लिए एक बड़ा चम्मच घी या तेल हम गरम करेंगे। अब हम उसमें जीरा डालेंगे। जीरा जब चटक जाए तब हम इसमें लंबा पतला कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च डालेंगे। अदरक और मिर्ची को हमें तब तक भूनना है जब तक कि अदरक का थोड़ा कच्चापन कम ना हो जाए। अगर आप अदरक पतला ना काट सके तो आप इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं या बारीक बारीक काट लें उसको।
अब हम इसमें हमारे सूखे मसाले डालेंगे। सूखे मसालों में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच सूखा धनिया पाउडर और एक चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च पाउडर आप अपने पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्योंकि हमने यहाँ पर हरी मिर्च भी यूज़ किया है। अब हम मसालों को थोड़ी देर भूनेंगे और तुरंत ही हमारे उबले हुए काले चने मिला देंगे। पानी हमें इसका रखना है, फेंकना नहीं है। इसी पानी में हमें इन्हें पकाना है। नमक हमने पहले से ही डाला हुआ है। अब हम इसमें अमचूर पाउडर मिलाएंगे। आप चाहें तो इमली का पेस्ट डाल सकते हैं। कुछ देर हम इसे ढककर पकाएंगे, एक बार चेक कर लेंगे। ये देखिए पानी इसका काफ़ी सूख गया है। इसे कुछ देर और हमें ढककर पकाना है और हमारे काले चने अब बिल्कुल तैयार होने वाले हैं। अब हम इस पर कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और कुछ देर और ढककर पकाएंगे। धनिया का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है। कुछ देर इसे और ढककर पकाएंगे और हमारे काले चने अब बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। ये देखिए हमारे काले चने अब बिल्कुल तैयार हो गए हैं। इसका पानी भी सब सूख गया है। बहुत अच्छी इसकी खुशबू आ रही है। चलिए अब हम इन्हें सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं और इन्हें हम गार्निश करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं आपको कैसा लगा। जो फ्रेंड्स मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास ही में जो बेल बटन बना है उसे भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि मेरे आने वाले इजी और टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन उन्हें सबसे पहले जाए। I hope आपको आज का मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। आप चाहें तो मेरा ये वीडियो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ व्हाट्सएप और फेसबुक पे भी शेयर कर सकते हैं। Stay tuned with Garnish with Renu. Thanks for watching. Bye bye.